जैए मातादी मित्रो मेरा नाम पंडित प्रकास जोजी स्वागत है मेरे YouTube फेश्बुक चैनल एस्ट वाज में मित्रो आज हम चर्चा करने ब्रिश्ची ग्रासी के अक्टूबर के मंथली राशी फल यानि मासी ग्रासी फल ब्रिश्ची ग्रासी वालों का इसके बारे में डिटेल चर्चा करेंगे क्या ऐसी रहेगी ब्रिश्ची ग्रासी की धन की स्वास्त की परिवार की दामपत्य जीवन की इस्तधी नो गटनाय ब्रिश्ची ग्रासी के अक्टूबर के महिने में बन रही है वो नो गटनाय कौन सी है इसके बारे में डिटेल इस सबस्क्राइब नहीं चर्चा करना चाहता हूं पहला बदलाव देखा जाएँ तो करने वाला एक जा राहीस हे केतू का ट्रांजिट होगा ये तीन बड़े बदलाव देखा जाए तो अक्टूबर में होंगे तीस अक्टूबर को बहुत बड़ा बदलाव है यानि 18 साल बाद राहू केतू मेज राजी से निकल के मीन राजी में चले जाएंगे बिच्चिक राजी पर क्या प्रभाव रह सबसे पहले बिच्चिक राजी की यह कुंडली है जो आपके सामने प्रस्तूत है तो देखा जाए चतुर्द वाव में शनी है और चटे वाव में गुरू चंदर राहू एक साथ बैटें और भाई देखा जाए तो अक्टूबर के मैने में शुकर केंद्र वाव में बैठ करें तो पहली गटना का संबांग बिच्चिक राजी के स्वास्ते में होगा स्वास्ते में होगा स्वास्ते भाव के स्वामी देखा जाए मंगल है मंगल तुला राशी में हैं केतू के साथ बैठें तो कहीं ना कहीं देखा जाए स्वास्ते के लिए जो सतरा दिन है एक त समस्या रह सकती है हल्की चोड बिर्ष्चिक राशी को रह सकती है जिसको चलते वे आपको 17 दिन के अंदर डॉक्टर पर टेस्ट कराने पड़ सकते हैं डॉक्टर ट्रीट्मेन्ट आपको लेना पड़ सकता है यादि ये जो शतरा देने आपके लिए भारी हैं 18 तारिक से ले रेणभाओं में बैठे हैं यानि धनभाओं के जो स्वामी है वो ब्रस्पती देवे जो आपके रेणभाओं में बैठे हैं तो कहीना कहीं जो 17 दिन है मन में आपको कंट्रोल करने की जुरूत है बिरिच्चिक राजी को वनना आप देखा जाए तो एक तारिक से लेकर और 17 18 अक्टूबर तक आप किसी बुरी लत में बढ़ सकते हैं और किसी के में आके सीग्र लालके की चक्क्र में कोई सथटा या कोई मोटा दं कमाने के चक्कर में कहीं पर Kai। कर उपर करजा करजा आपके उपर बढ़ सकता है या फिर किसी की गलत एड़वाई से आपको नुकसान हो सकता है तो यह जो 17 दिन है आपको सटा लोटरी पे बिल्कुल धन वे ना करें नहीं तो कहते हैं लेने के देने पढ़ जाएंगे उल्टा अपने उपर करजा बढ़ाएं तो 17 दिन आपको साबदानी रखनी है 18 तारीक से लेकर 31 अक्टूबर तक देखा जाए गुरु मंगल का समचब्तक योग बनेगा यानि मार्केट में रुका हुआ फसा हुआ जान आपको मिलेगा और कोई व्यक्ति आपके जीवन में 18 तारीक के बाद आएगा और आपको ब कमाने के चक्कर में ब्रिच्चि राजी वाले आपका अधन कहीं सटे जूए में इन्वेस्ट कर देंगे और आपने उपर कर्चा और लदवा देंगे फिर आप कहेंगे कि गुरु जी यह तो अच्छा हुआ है नहीं हमारे साथ तो आपको ऐसा करम नहीं करना हम आपको सतर करते हैं तीसरी घटना के बारे में बात करें तो शनी स्वामी और उननप van अंदर सफेधी का काराम या कोई ना कोई हल्की कि रचिक रासी वाले कोई भाई कोई माता पिता उप उन्स furny coal क्रीदने वाले कोई वहन नहीं कुछ फैमिली मेंबर खरीदने वाला है ऐसा योग नजर आ रहा है चोती घटना के बारे में अगर हम बात करें तो उसका संबंध है उन लोगों पे जिन बिरिच्चिक रासी वालों की संतान है तो संतान भाव के स्वामी भाई रोगेश भाव में चले गए गुरू तो कहीं ना कही संतान के लिए थोड़ा कश्टकारी रहेंगे 14 दिन उनको निमोनिया रह सकता है पेट की प्रेचा नहीं रह सकती है संतान गुस्षे और चिट्टे पन में आकर कोई नुकसान आपका कर सकती है कोई तीवी तोड़ सकती कोई नुक्सान कर सकती ऐसे कही ना कहीं अक्टूबर के मेने में नजर आएंगे तो यह 14 दिन बड़ी संतान और चोटी संतान कहीं कुछ नुक्सान कर सकती है 15 तारिक से लेकर 30 अक्टूबर तक विल्कुल नॉर्मल है तो कुल मिला के देखा जाए संतान और संतान यह 10 तो तो यह 17 ना के बारे में तो वह विद्यार्थ के बारे में हैं, यानि student के बारे में हैं, पूरा महिना देखा जाए तो विद्यारतियों का मन चंचल रहेगा, कोई वस्तु चोरी हो सकती, किसी वस्तु की हानी हो सकती है, गलत काम में मन लग सकता है, कोई दोस्त आपको गलत काम में फसा सकता है, लगा सकता है, तो दोस्तों से साबदान नहीं कोई दोस्त अगरा आपको बोलता है कि गलत काम में कर ले कर ले कर ले तो उस व्यक्ति से बचना है मन में आपको कंट्रोल रखना किसी भी गलत काम में इंवॉल्व नहीं होना है याद रखें अप चफ़टी घटना के बारे में बात करें तो चफ़टी घटना का असम्मान उन लोगों से जो नौकरी करते हैं तो कहींना कहीं मंगल और गुरू का अक्टूबर के मैने मैं आप को देंटा को देखने वाले हैं आपके धान और पद में बृद्धी होने वाली है नए जोब के आपको ओफर मिलने वाले तो कुल मिला के नौकरी से या करियर से सम्भंदित अक्टूबर का महिना भई आपके लिए तो लाब कारी रहने वाला है या तो आपको प्वाद का लाब होगा धन का लाब होगा या आपको ऐसा ओफर आता है तो तुरंत ले ले अब बात कर लेते हैं दामपत्य जीवन की यह साथ भी घटना है तो दामपत्य जीवन के जो मालिक हैं वह शुक्र है और वह मालब भी योग बना रहे हैं तो अक्टूबर का महिना प्रेमी प्रेमी का हो पती-पती उनके लिए वंडरफुल रहेगा प्रेमी प्रेम ब्रसने वाला है सबसे पहले हम प्रेमी प्रेमी का के बारे में बात करें तो जो आपका पार्टनर है आप पे आपको इंप्रेस करने के चक्कर में बहुत सारा खर्चा करने वाला है आपके लिए कोई गेफ्ट कोई वास्तर कोई औरन पाट्नर को कोई बड़ा गिफ्ट भी उनके परिवार से मिलने वाला है या आप बात करेई पति पतनी के बारे किसी फैमली फैंक्षन में आपको लंबी दुरी की यातरा करनी पड़ सकती उ Capjamya में यानि शादी विवा या किसी धार्मिक फंक्शन में आपको जाना पड़ सकता है और पार्टर के करियर में पद धन का लाब होता हुआ अक्टूबर के मेने में नजर आ रहा है प्रेम और सोहार्द बढ़ने वाला है एक दूसरे पे आप विलीव करने वाले हैं एक दूसरे को अक्टूबर के मेने में सपोर्ट करने वाले हैं तो कुल मिलाके देखा जाए तो कही ना कही जो यह मालब भी योग बन रहा है तो पती पतनी हो प्रेमी प्रेमी का हो आपके प्रेम को बढ़ाने वाला है आपके प्रेम में चारचांद लगाने वाला है अक्टूबर का महिना अब आटवी गटना के बारे में बात करें तो आटवी गटना का संबंध उन पे है जो दुकान चलाते हैं जो फैक्टरी चलाते हैं शोरूम चलाते हैं तो देखा जाए तो व्यापार भाव में भी कोई भी कमपनी आपको मिलने के लिए जरू जाए बड़ा लाब आपको मिल सकती है याद रखेगा नौवी घटना के बारे में बात करें सुर्य मंगल और बोद कहीं ना कहीं लाब भाव में आपके बैटें तो देखा जाए तो अक्टूबर के महने में माता पिता को किसी सरक सरकारी युजना का मिल सकता है सरकारी रुकावा काम आपके माता-पिता बन पना है सरकारी रुकावा फंड सकता है यह लुक्षए झाकरम को कुछ गेन शम्मे सकता है तो यह नोग उपना रासी वालों के साथ होने वाली इस कारेकरम में मित्रोबार इतना ही मुझे दीजे जाया जहीं माता दी